Hello friends, welcome to my channel crazy knowledge with Sandeepan Maurya. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे जल चक्र किसे कहते हैं। क्या है जल चक्र किसे कहते हैं? तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी लोग पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक देखना। और अगर आप सभी लोग हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम सभी लोग जानते हैं कि जल चक्र कहते किसे हैं। जल चक्र, अब आइए जान लेते हैं कि जल चक्र किसे कहते हैं। वह पूरी प्रक्रिया जिसमें पानी जलवाष्प बनता है और वर्षा के रूप में जमीन पर गिरता है और फिर नदियों के द्वारा समुद्र में पहुंच जाता है, जल चक्र कहलाता है। क्या कहलाता है? जल चक्र कहलाता है। देखिए क्या लिखा हुआ क्या लिखा हुआ है, वह पूरी प्रक्रिया जिसमें पानी जलवाष्प बनता है और वर्षा के रूप में जमीन पर गिरता है और फिर नदियों नदियों के द्वारा समुद्र में पहुंच जाता है, तो ये क्या कहलाता है? जल चक्र कहलाता है। देखिए इसके कहने का मतलब यह हुआ कि जो नदियाँ, क्या है, जो नदियाँ, नदियाँ और समुद्रों, नदियाँ और समुद्र का पानी जो होता है वो गर्मी के कारण ऊपर उठता है और फिर बाद में वह धीरे-धीरे बादल बनता है। पर उठने के बाद वह धीरे-धीरे क्या बनता है? बादल बनता है और फिर यह वर्षा के वर्षा के द्वारा नीचे चला आता है और या फिर नदियों और समुद्रों में चला जाता है और इस प्रकार यह प्रक्रिया ही क्या कहलाती है? जल चक्र कहलाती है। तो फ्रेंड्स, हमें उम्मीद है कि आप सभी को तो जल चक्र अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। तो अगर आप सभी लोग वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर करिए, वीडियो में कोई डाउट हो तो कमेंट कर दीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कोई और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।